असलाम वालेकुम इस वीडियो में हम देखेंगे के पैरेट अप्रेटिंग सिस्टम डीबेस को व्यम्वेर वर्कसेशन 16 ब्रो में कैसे इस्टॉल करते हैं तो चलते हैं व्यम्वेर पे create a new virtual machine then next next यहाँ पे linux सेलेक्ट करें और यहाँ पे डीबेन 64 dip in 10.164 चूज़ करें then next यहाँ पे इसका नाम पैरेट अपरेटिंग सिस्टम लिखते हैं पैरेट ओएस इसको इसकी लोकेशन देते हैं तो मैं इसको डी में सिफ करता हूँ अब नेक्स कंटिन्यू तो इसकी यहाँ पे हम 20 रिकार्ड है लेकिन हम इसकी कर देते हैं 50.Store feature disk as a single file ok next hardware पे जाए और new SATA र2DETECT और यहां पे इस इसो फाल यहां पे OS ISO फाल पे जाएंगे और यहां पे parent operating system को चूज़ करना like this open then close and finish कर दिया और यहां पर अब यह दिखे हमारी विच्व मशीन प्रियेट हो चुकी है यहां पर हमने एड़ विच्व मशीन पर क्लिक करना एड़ विच्व मशीन सेटिंग और यहां पर option पर जाना है और advanced setting तो bios और रेडी है ओके यहां पर हमने इसको प्ले और दिस्वकु मशीन पर क्लिक कर देना है कि यहां पर हमारे विच्व मशीन सॉट हो चुकी है तो यहां पर ट्रा ईंस्टार्ल पर क्लिक करना है उरफ और एंटर हैं कि पर नो कि बोठी सिंपल स्टप्र्स हैं अब यह उसमें आइसो फाइल को डिटेक्ट कर लिए और लोड कर लिए पैरेट वैस झाले सका लिए अबड़निक्ति आए आए इसे फाइल कर लिए। झाल झाल यहां पर हमाँ एक Decks of Environment प्रोवाइड कर दिया गया है तो इंस्टालेशन का प्रोसेश यहां से स्टार्ट होगा जे तो ये है parrot OS यहां पर हमें एक install parrot का यहां पर setup मिल जाएगा हमने यहां से installation start करनी है तो इसके अपर install parrot के डबल क्लिक करें जे तो यह अमेरिकन इंगलिश है और रड़ी स्लेक्टेड है तो नेक्स पर क्लिक करें यहां पर आप जून से अपर सकते हैं तो हम पाकिसान का यहां पर क्लिक करते हैं यह पाकिसान कराची यह आप यह अर्टमेटिकल स्याप्ट हुग है नेस और यह डिफाल्ट रहने दे यह तो इसको चूज किना इरेड़ इरेस डिस्क अन्द नेस्ट यहां पर हम इस एक standard user होगा तो हम ने standard user का यहां पर name लिखना है लाइक हम कर देते है पैर्रट और यह इसका username है parrot यह वीच्टे मेशिन क्रियेट होगी यहां पर हम इसका password दे देते हैं, simple सा, कोई भी पासफ़र दे दे, next, और install, install now, अब इस्टालेशन स्टार्ट हो चुकी है, तो यहाँ पर कुछ तो मैं वीडियो को पॉस कर देता हूँ, जी तो installation complete हो चुकी है, तो system restart हो रहा है, वीडियो पॉस करते हैं, थोड़ा सा time लेदेगा, जी तो installation complete हो चुकी है, आपको इस तरह का interface मिलेगा, एक standard user का, तो यह मैं दूसरा use कर रहा हूँ, which machine, वो crash हो गई थी file, क्योंकि मेरी d drive फॉल हो चुकी थी, तो यहाँ पर मैं इसको पहले super user में जाता हूँ, sudo su, यहाँ पर मुझे super user में आना पड़ेगा, then यहाँ पर pass wd root इंटर करना पड़ेगा, यहाँ पर password चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पर password चेंज कर दिया है, तो यहाँ पर एक फोड़ी से सेटिंग करने पड़ेगा, menu, then control center, login window, यहाँ पर password देना पड़ेगा, administration, then login window, users and groups, यह user पर क्लिक करना है और इन दोनों को आपने enable कर देना, then इसको close करें, और इसको करें, reboot now, अब यह हमारा successfully install हो चुक है, और हम में login as is root user, यहाँ पर करना है, यहाँ पर यहाँ पर हम root लिखेंगे, enter, और जो हमने password लगाया था, वो वाला password आउट देंगे, enter, तो यह successfully हमारा root user, यह login हो चुका है, यानि कि super user से, इसके पास full privilege है, अब इसकी network configuration और बाकी क्वार्ट्स, C.E.H. practical lab manual में, उस playlist में आपको सारे detail बताई जाएगी, और इसकी बाकी कैसे setting की जाएगी, वो आप C.E.H. practical lab manual देखें, वाँ पे बाकी तमाम configuration को explain किया गया, अब ये, इसको करते हैं, shut down, no, और video करते हैं, pause, okay,